हाई अब्रिवन मैं हूँ लबली आपका बहुत स्वागत है मेरे चैनल लबली कीचन में आज मैं आपको दो तरीके से चाय बनाना सीखाऊंगी आप लोग को चाय बनाने का कौन सा तरीका जादा पसंद आया मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर आप लोगों में रेस्पीस पसंद आती हैं तो इसे जादा जादा शेयर करी अपनी फैमली और फ्रेंड्स में और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजेगा ताकि मेरे नए हर वीडियो की जनकारी असानी सा आप कोट लिया है काली मेर्च पाउडर और यहां पर मैंने लिया है पानी तो चलिए चाए बनाना शुरू करते हैं चाए बनाने के लिए गैस को आन कर लेते हैं और इसमें मैं यह पाणी डालूंगी पानी को गरम कर लेते हैं, देखिए पानी गरम हो गया है, अब इसमें डाल देते हैं चीनी, मैंने यहाँ पे छोटे चम्मच से दो चम्मच चीनी डाला है, आपको जितना मीठा पसंद है आप उतना डाल सकते हैं, और चापत्ती, यहाँ पे मैंने दो चम्मच चापत्ती डाला है, और इसके साथ हम डाल देते हैं यह, लॉंग, अद्रक, और इसी टाइम हम डाल देंगे यह, इलाची और काली मिर्च पाउडर, मैंने दो पिंच काली मिर्च पाउडर लिया है, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, और इसमें बॉइल आने देते हैं, तो देखें इसमें बॉइल आ रहा है, अब इसी टाइम हम इसमें दूर डाल देंगे, और इसे मिक्स कर लेते हैं, इसमें एक बॉइल आने देते हैं, तो देखें इसमें बॉइल आना शुरू हो गया है, दूर को डालने के बाद जादा देर तक इसको बॉइल नहीं करेंगे, तो देखिए, करीबन आदे मिनिट हो गया है, इसको बॉइल करते हुए, उपर हलकी मलाई भी आ गई है, चाय में, तो अब गैस को बंद कर देते हैं, तो चलिए चाय निकाल लेते हैं, चाय को हम छान लेते हैं, और इसे कप में निकाल लेते हैं, तो ये देखिए, कित्ती बढ़िया चाय बन के तयार हुई है, आपको ये तरीका कैसा लगा चाय बनाने का आप मुझे जरूर बताईएगा मेरे कमेंट बॉक्स में, चाय बनाने के लिए गैस को ओन कर लेते हैं, अब इसमें डालेंगे दूद, और अब डालेंगे पानी, एक ग्लास दूद है तो आदर ग्लास पानी डालेंगे और इसमें एक बॉइल आने देते हैं, गैस का फ्लेम हम हाई पे ही रखेंगे तो देखिए ये बॉइल होने वाला है, अब गैस को लोग पे कर देंगे अब इसी टाइम हम डालेंगे चीली, मैंने यहां पे दो बड़े चमच चीनी डाला है, चाय की पक्ति, दो चमच और इसे मिक्स कर लेते हैं, मैंने इसे मिक्स कर लिया है, अब इसमें डाल देते हैं अधरक्र और लॉंग, इलाची काली मिच पाउडर, और इसे लिए मिक्स कर लेते हैं, अब इसे अच्छे से बॉइल होने देते हैं, गैस को हम मीडियम पे रखेंगे, और वीच वीच में लो करते रहेंगे, ताकि चाय अच्छे से बॉइल हो जाए, इसको अच्छे से बॉइल कर लेते हैं, मैंने चाय को टोटल तीन मिनट बॉइल किया है, और देखिए चाय के उपर मलाई भी आ गई है, यानि कि चाय बन कर तयार है, अब गैस बन कर देते हैं, चाय चान लेते हैं, तो देखिए मैंने चाय को छान लिया है, और इसे कप में निकाल लेते हैं, तो देखिए गर्मा गर्म चाय बन के तयार है, मैंने दो तरीके से चाय बनना सीखाया है, आप लोग को कौन सा तरीका जादा अच्छा लगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए थैंक यू,